लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अल्ट्रा चनल्स के लिए अल्ट्रा चनल्स का लिए इक लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें on कर दो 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 प्लिए लुवर्णान से पडिए पासिए लारे नाईए य से खिर इना डारे गी हुए यूख अजा जाईए कर दो कर दो कर दो कर दो अबधिशे शुचे जानां अभी औभी तंभाचार मिले है कि आर्थर जोड जेल से एक खुखार कैदी जिसका नाम राकेश राय है जेल तोड़कर फरार हो गया है उसके पास इस्पेक्टर का चुराया हुआ रिवालवर भी है किसी भी व्यक्ति को उस शक्त के बारे में कोई भी चांचारी मिले सुक्रुपया अपने नजदी के पोली स्केशन पर संपत करें धन्यवाद सुचे ना समावी इस सब पहले ही तुमारे मुझ से निकले हुई चीग तुमारी जिन्देगी की आगरी चीगी बन जाए इस चीग को अपने सीने में दफ़न कर लो मुझे पता है अभी तुम मुझ पुछ देर या रहोंगा फिर चला जाओंगा ठीक है अब मेरे सवालों का जवाब तुम्हें इस तरह देना है कि सिर्फ मैं सुन सको तीवार और तरवाजों तक तुमारे आवाज नहीं पहुचनी चाहिए गर में कौन कोन है इस पतियां कोई भी नहीं है इतने बड़े घ पर बहुत कम लोग छूट बोलने की हमत करते हैं तुम्हारे पति कहा है वो एक सब्सक्राइब काम से मतरास के हैं तीन चाह दिन पार लोटेंगे कोई हुश्यारी करने की कोशिश मत करना समझे पुलीस आ गई है उन्हें बहुत से डाल देना ज्यादा चालाग बनने की कोशिश की तो आइल शूट यो ओके मैं यह चुपता हूं यह यह क्या है पहले तुम छुप जाओ मैं बाद में बताती हूं मिसिस केशव नारंग जी मुझे आपसे बहुत ही जरूरी बात करनी है क्या मैं अंदर आ सकता हूं आईए रेखिये थैंक यह कहिए क्या बात है I am sorry Mrs. नारंग एक बुरी खबर है आपकी बती जिस प्लेन में मदरास जा रहे थे वो क्रेश होकर मदरास के समंदर में डूप गया नहीं एपकी प्रचंटर में कज़ा मुस्स कारंग, हिम्मस से काम लीची, प्लीज मैंने एक खबर आपको फोन पर देने की बहुत पूशी है, अगर आपका फोन लगाता रहेंगे, जाता रहेंगे, यहां आकर पता चला कि फोन पर रेसीवर ठीक से रखा नहीं है, लगता है रात को कोई आपको अपको डिस्टर्ब ना करें, इसलिए आप रेसीवर नीचे रख देंगे, एनीवे, मैं चलता हूँ, मिस्स नारंग, आप इस समय घर में अकेली, अपना ख्याल रखिये गा, ओके, यह सब क्या है, यह, यह लाश किसकी है, यह लाश मेरे पती की है, तुम्हारे पती की, हाँ, यह खुन मैंने किया है, तुमने, मैंने, लेकिन इंस्पेक्टर तो वो, प्लेन क्रेश, एक लंबी कहानी है, लगता है, लगता है मैं गलत जगा गया, अब मैं यहाँ एक मिनिट में रूख सकता, पुलीस तुम्हें ढून रही है, तुम कहा हो, यह सिर्फ मैं जान भी हूँ, और यह खुन मैंने किया है, यह सिर्फ तुम जान भी हूँ, तुम कहना क्या चाहती हूँ, मैं यह चाहती हूँ, कि तुम मेरी मदद करो, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ, मैं तो यहां से भार मेरी निकल सकता, देखो, पुलीस के रिकॉर्ड के मुताबिक मेरे पती की मौत मद्रास जाने वाली प्लेन क्रैश में हुई है तो? अगर हम इस लाज को अभी ठिकाने लगा दे तो इस केस हमेशा के लिए बंद हो जाएगा इसमें अगर तुम मेरी मदद करो, तो तुम कुछ दिन यहां रुख सकते हो यह जगा तुम्हाई लिए सेफ है क्या सोच रहे हो? हमारे पस वक्त नहीं है मैं कपड़े बदलना चाहूँगा उपर मेरे बेड्रूम में अलमारी है, उसमें उनकी कपड़े है, जाकर बदल लो क्या सकते है गाड़ी कहा है? पाहरे तुम्हें चलाने आती है? ठीगे, चलो अज़े बदलना पाहरे बदलना बदलना चाहरे लोगे है कर दो कर दो कर दो कर दो पुलीस ने नाकाबंदी की हुई है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लाइसन्स मेरब क्या बात है इंस्पेक्टर साहाँ जेल से एक कैदित फरार हुआ है उसी के लिए नाकाबंदी है मुझे आपके गाड़ी के तलाशी लेने पड़ेगे के लिए अब देखे वह गाड़ी पीछे से वापस जा रही है आप जाहिए जलो सब लोग बैटो जीप में उस गाड़ी का पीछा करो कि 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 झाल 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 क्यों किया कि आश्या तुम चुप क्यों हो और जाती है पर पति पर कभी हाथ नहीं उठाती कि वह कौन सी वज़ती जो तुमने कले जब पत्थर रखकर अपने पति का खुन कर दिया चादी से पहले मैं अभी नाश से प्याय करती थी कि अले की विया जैसे वह राती थीच्वी घिक्षण को मेरा घर पीछे रह गया मैं तो चाहता हूं कि सारी दुनिया ही पीछे रह जाए और अम इसी तरह एक दूसरे में खोकर प्यार कर सफर टै करते रहें सफर टै करने के लिए सिर्फ प्यार नहीं एक और चीज़ भी बहुत जरूँगी है नौकरी नौकरी धर टेरी इतने बड़िया रोमांटिक मौसम में तुम्हें ये नौकरी की याद कहां से आ गई विस्टर मैं तुम्हें याद दिलाना चाहती हूं कि कल नौकरी के सिलसले म में फोटो खिचने जाना है कि तुम देखना आशा एक दिन में दुनिया का सबसे बड़ा फोटोग्राफर बनुगा मेरे पास खूब सारी दौलत होगी बंगला होगा कार होगी और अपनी साइकल का पंचर बनवाइए और ये लीजे अपनी चपी इसे तुम ही ले जाए क्यों कि मैं नहीं चाहता कि बारिश की बूंदें तुम्हारे बढ़न को चुने क्योंकि तुमसे प्यार करने का अधिकार सिर्फ मुझे है और हमेशा रहेगा पाई पाई चलो वेट प्यार पंचर बाई तो तूट गई एक मेंट रुकिए यह लिजे आप यह ले जाए इसे फेक दीजिए यह तो अब रेपेर भी नहीं हो सकती देखिए आप मेरी चट्री ले जाएए पारिश में भीग कर तो आपको जुकाम भी हो जाएगा हम गरीबों को मौसम की सख्थियां जिलना आता है हवाएं तुझ से लिपट कर नशीली हो रही है खटाएं प्यास अपनी गुचाने तुछ पर परस रही है लिबास तुम से लिपट कर कहीं गुम हो गए है तुम हमारे हो नहो पर हम तुमारे हो गए है से लिबास ओुम हाएं जुम हिए है अच्चर कर का दो कर दो से लिए बैठिये परमाईए मैं आपके इस्क्यूज मी सर् आपके हेटलग्स दीनानाजी की बेटी हूँ मेरा नाम आशा है यह मेरे सर्टिफिकत है दीनानाजी आज ओफिस नहीं आये वह घर पर है उनकी तबियत ठीक नहीं है अबियत तो आपकी भी ठीक नहीं है जी हाँ मैडम मैं मिस्स आशा को अपना पर्सनल सेकर्टी अपॉइंट कर रहा हूँ आप इनका अपॉइंटमेंट लेटर टाइप परवा कर लेयाए जी हाँ और दो चाहे बिजवा दीजिए आपने इंटर्व्यू लिया दिना है अपॉइंटमेंट लेटर इंटर्व्यू तो आपकी छींकों ने दे दिया आप सॉरी सर कल मैं बहुत जादा भीग गई थी कल अगर मेरी छती लेली होती तो यह हाल नहीं होता आप ठीक यह रहे हैं सर आशा अगर मैं कोई मश्वरा दूंगा तो कबूल करोगी कल सक आप अजनभी थे अब मेरे बॉस है आपकी बात माना मेरी जूची है सर पिर जैनली जी जो थैंक यू जो थैंक यू आप रहने दीजे मैं साफ कर लूँगी जरा संबल कर पिया कि जी गरम चाय से जिस्म पर दाग में पड़ सकते आंदा ख्याल रखूंगी जरा आपका अपॉइंट्मेंट लेटर आप कल से ओफिस जॉइन कर सकती हैं और यह रही आपकी पाई पाई कल अजनभी आज बॉस और कल अजनभी नहीं तुम्हारा जवाब के तुम ला जवाब हो कलियों को जो सर्मा दे तुम वो शवाब हो मेरी नजर तो बस यह देख रही है चकी नहीं गई जो अब तक तुम वो शवाब हो मालिक आपने मुझे बुलाया क्या बात है दीनानात जब से आशा ने आफिस जोइन किया है तुम कुछ ज्यादा ही छुट्तियां करने लगे हो हां तबिद बहुत खराब रहती है क्या साहब मकान पुराना हो जाए तुछ हट तो टपक नहीं लगती है और फिर उस पर जवान बेटी का बोज हो तो उसके तूटने का डर भी लगा ही रहता है कोई लड़का तराज किया आशा के लिए है सोचा था बिटिया को नौकरी मिल गई है तो कोई अच्छा सा रिष्टा भी मिल जाएगा मगर मगर क्या आँखों का जाला ऑपरेशन के बिना करता नहीं और बिटिया का डोला धन के बिना उटता नहीं पड़ी पेशर्मी से कह रहा हूं मालिक अब तो वो खुद ही किसी सिल्लाव मेरिश कर ले तो अच्छा है कहां से लाओंगा मैं इतना दहेज अगर तुम्हें बिना दहेज के जवान उपसूरत लंबा चोड़ा करोड़ पती दामाद मिल जाए तो पगड़ी बनाकर सर पर रखूंगा उसके जूती बनकर पैर चुमूंगा उसके लेकिन वो लड़का है कौन मालिक लड़का तुमारे सामने है अगर तुम आशा की शादी मुझसे करोगे तो तुम्हारा बुड़ापा अराम से कट जाएगा आपने मेरी चिंता दूर ने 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 ती नना जी ये अधिकार तो मेरा है नी मलिक ससुर है आप जाइए तैयारी कीजिए शारती बड़े दूम धाम से होगी अगर आपको मिस्टर केशब सिर्फ इसलिए अच्छे लग रहे है कि वो कोई देहज नहीं मांग रहे है तो एक लड़का और भी है जो मुझे इस घर से सिर्फ दो कपड़ों में दुल्हन बना कर ले जा सकता है कौन है वो उसका नाम अविनाश है हमें एक साथ जीने मरने का फैसला कर चुके है बेटी प्यार आओ शादी तो अलग अलग बाती जो सुक तुमें केशव दे सकता है वो अविनाश नहीं दे सकता मुझे उस पर पूरा भरोसा है वो मुझे कभी दुखी नहीं रख सकता ठीक है बेटी अगर तु इसी में खुश है तो मैं आज ही जाकर मालिक को इंकार कर देता हूं ज्यादा ज्यादा वो क्या करेंगे मुझे नौकरी से निकाल देंगे ना मैं कोई और काम करके जिन्द मैं मैं तुम्हारी खुशी के लिए कुछ भी कर सकता हूं अपनी जान भी दे सकता हूं मगर मैं शादी नहीं कर सकता हूं मैं मैं मुझबूर हूं आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी है तो मेरी मजबूरी चानना चाहती हो ना तो सुना हुए मेरी बेहन एक लड़के से प्यार करती है और वो शादी से पहले ही माँ बने वाली है लड़के के माबाप अपने बेटी का पाप छुपाने के लिए तरहिज में पांच लाख रुपए मांग रहे हैं और मुझे मुझे किसी भी हालत में पांच लाख रुपयों का बंदवस करना है क्योंकि इस बाप की भागिदार मेरी बेहन भी है अब तुम ही पता हुआ ऐसी हालत में मैं शादी कैसे कर सकता हूं अगर मैं केशव से शादी नहीं करती तो वो बाबुजी को नौकर से निकाल देगा तुम अगर मुझे से शादी करोगे तो तुमारी बहन की जिंदगी बरबाद हो जाएगी आशा हम सरफ अपने लिए जर्म में ही लेते हैं हम पर हमारे अपनों का भी अधिकार होता है तुम तुम अपने बाबुजी के बढ़ापे का सहरा बन कर जियो और मैं अपने भाई होने का फर्ज दिमाता हूं इसका मतलब है जिंदगी की हकीकत पर हमें अपना प्यार खुर्पान करना पड़ेगा आशा जिंदगी के किसी भी नाजग मोड़ पर अगर तुम ही मेरी मदद की जरूरत पड़े तो मुझे जरूर याद कर लेना लेकिन लेकिन भगवान के लिए मुझे कभी गलत में समझना आशा है तुम इतनी खुप्पूरस थे गुलाब तुम्हारे होटो को लल जाए नजगी देगे शबनम की बून को सिपका मोती ना बनाईए मैं जानती हूं मैं क्या हूं यह तो आपका हैसान है मेरे माता पता पर जो आपने उनका पोज अल्का कर दिया मैं तो उनका इसान मानता हूं जो उन्हें चान्द का डुक्रा मेरे हावाले कर दिया अपके ऊचे खियलात को सूनकर मुझे इतनी हिम्मत आ गई है कि जो बात में आपसे कहना चाहती हूँ, वो कह दू. मैं सारी रात तुम्हें सन सिकता हूँ, सारी रात तुम्हें देखता हूँ. मैं नही चाहती कि हमारे पीछ कोई भी बात राज बन कर चुपी रहे हैं और रास खुलने पर आपको इस चांद के टुगरे पर दाग नज़र आए तुम्हें जो कहना है बेधड़क कहते हैं मैं बहुत बड़े दिल का मालिक हूँ बोलो घबराओ मत मैं शादी से पहले एक लगके से प्यार करते हैं लेकिन आपके साथ साथ फेरी लेते हैं मैंने उसे अपनी सोच से बहुत दूर निकाल दिया अब मेरी सोच, मेरे सबसे, मेरी सांसों के मालिक आप हैं और मरते दम तक सिर्फ आप ही रहेंगे कहां जा गए कल हनीमून पर जाना है मैं एक पोन करके आता हूँ हलो आशा आपकी तरेट मेरा नाम अविनाशा है मैं आवर आशा कॉलेज में अच्छे दोस्त मेत मार हस्बन मिस्टर केशव नारंग हलो हलो आपसे मिलके बहुत खुशी हुई आए आप लोगों का एक फोटो केंचता हूँ एक मिनिट आप एक मिनिट आप ऐसे एक हजबन वाइफ वाला फोटोग्राफ है कुछ बढ़िया सा होना चाहिए थैंक्यू बेरी माच यह फोटो में आपके घर पहुचवा दूँगा आए लंच साथ करते हैं जरसल मैं यहां एक शूटिंग इस लिसले में फोटो खिंचने आता हूँ और जल्दी मुझे लोकेशन रख पहुचना है आप लोग ठहरे गाहा हूँ है मैं सी उटर हरे मैं वह भी ठहरा हूँ है रूम नमर 404 में अगर वक्त मेला तो दिनर एक साथ नाइस मेली आए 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 जी ये वही अभी नाश है जिससे दुम प्यार करती थी प्यार करती थी अब मेरा उसके साथ कोई संबन नहीं क्यों? क्या बात है? नहीं कुछ नहीं जरा एक पैक बनाओ जरा बात है जरा बात है अपिए सेशब हलो हलो अविनाश हाई आशा गोली ने अपना काम कर दिया सुबा तक होश नहीं आएगा अब तुम रूम नमर चासो चार में आजाओ ओके अबीनाश अशा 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 कब सच चुम से बने के धड़ गाहूं अशा तुम्हें बाने की तमन्ना आज मेरे दिल में जिन्दा है क्यों नहीं होगी तुम्हें पती जो ऐसा मिला है जब उसे मैंने पहली बार तुम्हारे साथ लेगा तो ऐसा लागा जैसे चांद पर ग्रहन लग्या हो छोड़ो से नहीं नहीं यह नहीं हो सकता क्या हुआ यह नहीं हो सकता कुछ नहीं मेरी तबे ठीक नहीं है तुम समान बांदो हम अभी वापस लेंगे है आज़ाओ बसन की हटो छोड़ो अरे यह अच्छानक तो का का हुई गवार है कहीं मेरे पती को पता चल गया तो अरे बगली तू आउरत है कवनों तिजोरी नहीं क्योकरा में से कितना माल चोरु होई गवा पता चल जाई मुझे डर लग रहा है कहीं मालिक आ गए तो मालिक अरे उतो मालकन के साथ उता के दे हिंदी मा हाँ चान पर सहज चाटने गए है दस दिन का कहके गए है इस दिन से पहले भला काएंगे चला हम लोग आपन हनीमून मना वल चाहिए मालिक के साथ भी दो रहा चत करेगा तो ने इस अपने चाल में पजा लिया बोल तुझे किसी दूसरे की बीबी को पतिता बनाने की हिम्मत कैसे हुई यह जो नहीं सोचा के तेरे साथ भी ऐसा हो सकता है तेरी बीबी भी किसी और के साथ भाग सकती है तब तेरे दिल पर क्या गुद्रेगी रुक जाए मालिक यह खुदी मेरे पास आई थी पर के साथ भी बीबी बीबी पास आई तेरे थी पर के पास आई तेरे थी नमस्ते नमस्ते यह कैसे आना हुआ वो आशा को देखे बहुत दिन हो गए थे ना इसलिए चादी से पहले वो बरसों तुम लोगों के साथ थी तब देख देखकर दिल नहीं बढ़ाता क्या अवलाद के प्यार से कभी किसी का दिल बढ़ा है क्या है खोली आ रही है अगर आ आशा से कोई भूल हो गई है क्या भूल आशा से नहीं मुझ से हुई है जी मैं समझा नहीं समझने के लिए इतना काफी है कि आशा यहां से नहीं जाएगी और अगर गई तो वापस नहीं आएगी माँ बाबजी मुझे यहां से ले चल दे यहां मेरा दम खुच रहा है क्या बात से बेजी इसने जरूर कोई गलती की होगी मैंने कोई गल्पी नहीं ती, यह पता नहीं क्यों मुझ से सामाजी पागल नहीं है, जो यूही नाराज हो जाए क्या आपको अपनी बेटी पर भरुसा नहीं बात भरुसे की नहीं ती, तुम्हारे पती की मर्जी की है माँ बाबु जी भी मुझ से खत्राने लगे थे, कि कहीं मैं फिर से उन पर बोज ना बन जाओ इसलिए उन्होंने भी मुझे ही दोशी ठहराया कोई सहारा ना पागल, कुछ दिनों के बाद मैंने अभीनाश से मिलने का फैसला किया आशा तुम नहीं जानती की औरत के मामले में मर्द कितना तंग दिल होता है अंगारों पर लोटने लगता है जब उसे मालू पड़ता है कि शादी के पहले या शादी के बाद उसकी बीवी का किसी के साथ अफैर था अगर तुम उसे चुप रहती तो तो कुछ भी नहीं होता कौन जानता है कि चुप रहने का इंजाम क्या होता और चुपना रहने की सजा कितनी भयानत में लेगी अब मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है अगर तुम कहो तो मैं किश्व को समझाने की कुछिश करूं सिर्फ तुम्हारे बारे में सुनकर वो शक की चिंगारी में लिपता हुआ बुरी तरह से लग रहा है तुम्हें सामने देखकर तो ज्वाला मुखी किसा फट देखो शक की जिस आग में वो चल रहा है उसे बुझाने के लिए तुम प्यार की बरसात मचे इतना प्यार दो उसे कि उसके दिमाग से शक का जहर ही निकल जाए वो बूल जाए कि उसके दामन पर लगे हुए फूल को कभी किसे में प्यार बड़ी नजरों से देखा भी प मुझे उनके खुस्ते से बहुत डर लगता है विनाश शेर की पिंजर में फसने के बाद तूरादे रह जाए या तो मर जाओ या फिर शेर से दोस्ती दोसरा काम मुश्किल जरूर है लेकिन कोशिश करने वालों के लिए नामन के लिए कितने पैसे हुए भाइसाब से वेंटी काई आज अगर जल्दी वापस नहीं आता तो शायद बहुत देर हो जाती है आप ठके हारे होंगे मैं आपके लिए भी गर्मा गर्म चाय बना के लाती हूँ जाया जाती है तू क्या समझ किया है तो मुझे बेवकूत बलाएगी जाती है अपने यार से मिलने और मेरे सामने सब्सक्राइब का नाटक खती है मेरे साथ पिश्वाद कातिया है मैंने कोई हिश्वाद चाह नहीं किया जिवाता हूं चैट अजो के पास मैंने आपको कोई दोखना नहीं दिया मैं सब जामता हूं मैं सब जामता तुझे तुब के बाद सब जामता हूं आज से तुझ भर के बाहर नहीं जाएगी समझी आखिर आप क्या से क्या है आज सब जामता हूं उनने मुझे कर दिया पंजरें में बंद बंजी पर हैं कुछ कर भी तो नहीं सकती थी बस चुप चाप उनका हर जुन से जारे थी मैं चप्री शराप लीता हूं और जो कुछ बोलाने की कोशिश करता हूं वो और याद आता है आशा तुम मेरी पत्नी हो ना मुझे प्यार करती हो अगर तुम सच्छ मुझे प्यार करती हो तो आओ आदो आज हम सुआग रात मनाएंगे नए डंग्स सबसे पहले तुम एक एक करके अपने कपड़े उतारों अले मुझसे शरम कैसी मैं तो तुम्हारा पती हूँ तुम्हारे जिस्म के एक एक अंग पर मेरा अधिकार है कि उतारों कपड़े मेरे सामने कपड़े नहीं उतारोगी किस कि सामने उतारोगी तो विद्धारों अगरा सब्सक्राइब कर दो पर जाइब उप मेरे वारा हुआ कि एता बादाग कि एता लो कि उता है इता कि एता है बैठ जो लिए लो इसके पीने से सब दुख दूर हो जाते हैं लिए पीओ अरे तो कम से कम इससे स्नान तो कर लो ले लो अरे अरे जबराओने मैं तुमें जलाओने तरफ तड़ पाओंगा अरे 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 मैं तरफ पर रह गई इसी तरह अपने घुस्से की आग में मुझे चलाता रहा जुम के ऐसे ने ने तरीके मुझे आजमाता रहा मुझे तलाक चाहिए इन सारे दुखों से चुटकारा पाने का इसके इलावा मेरे पास और कोई रास्पा नहीं अच्छी तरह से स्वोच लो आशा चलबाजी में के एगे फैसले जिंदेगी बरबाद भी करते हैं कहीं असना हो के बाद में तुम्हें प्रिस्ताना में बाद में मर जाना भी पड़े तो मुझे मंजूर है मगर उस राक्षास के हाथों रोजाना जखनी होकर मुझे जीना मंजूर नहीं जो हसते हुए धीरे धीरे खून पीता रहता है जैना थाइक खरूए अगर तुमने मेरी मतद नहीं थी तो मैं अपनी जान दे दूदी नहीं आत्या होड़ी एसा अमतना तुम भलही मेरी हुकर श। यारू तो मारी खुशी में ही मेरी खुशी है मैं आज युशा एबत करता हूँ आज तुमने मेरा पोच हलका कर दिया है, अब इना दोखा, मेरे साथ दोखा और जैसे ही चाकू मेरे हाथ में आया, और जब मुझे तलाश करता हुआ, वो मेरे पास आया, तो मैंने पूरी ताकत से चाकू उसके गले में घौप दिया केशव के मरने के बाद, अगर अविनाश पुलिस को लेकर वापत आ जाता तो तो मैं कह देती के खून मैंने किया है, मगर वो वापस नहीं लोटा, जबकि पुली स्टेशन यहां से थोड़ी दूर है 15-20 मिनत इंतिजार किया, मगर जब वो नहीं आया, तो मैंने केशव की लाश चुपा दी, और फर्श पर फैला हुआ खून साथ कर दिया बहुत अच्छा किया तुमने, केशव का खून करके, कानुन से जो तुम्हें सजा मिलती, उससे बड़ी सजा तुम्हें केशव मरने से पहले दे चुका था कितनी अजीब बात है, तुम्हें जूर्म करने से पहले सजा मिली, और मुझे जूर्म ना करने की तुम जेल क्यों गएख पहले तुम पर जो गुजरी है, उसका बोच अपने दिल से हटाने की कोशिच करो, फिर मेरी गानी सुन लेना सुबा होने में देर है, तुम आराम कर लो, न चाहते हुए भी, लोगों के सामने इस सुबा तुमें अपने पती का शोग मनाना पड़ेगा केशो को अपने दिमाग से निकालो, वरना तुम पागल हो जाओगी संभालो अपने आपको, ओके अरे मेरी चांदी उठो ना, अरे उठो ना, क्या माते क्यों परिशन करें हो, देखो आज बाजू के बंगले से फिर चिखने के आवाद आ रही है, वहां तिरी पे जी और शुर चल रहा होगा, मुझे सोने दो, नहीं, लगता है केशव नारं अरे मेरी चांगा अश्किर अपनी बिली को पीट रहा है, तुम कहो तो मैं पुलिस को फोन कर दो, तुम्हे तो यह और काम है कि नहीं, ना खुद सोते हो, ना मुझे सोने देते हो, मुश्किल सकता तुने सपनी में आया था, तारी सपनी का सत्या नाश कर दिया, अब तो अजया, वर्म में को भी बिल्टूंगी, आहा, सुने सेक्टी तुमको और क्या सिखाएगा, अब तो जाओ, चुताओ, जाओ, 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 जाओ लो चाहे लो अब समझ में आया कि रात भर चिखने चिलाने की आवाजे क्यों आ रही क्यों पाजुवाला केशन उना रहे गाए ना हाँ वो प्लेन एक्सिर्ट में माला गया क्या हाँ मैं जरा उनके घर जाकर आता हूं ये चाहे तो पिलो अरे ये चाहे तुम पिलो मैं आकर पिऊंगा ये प्लेन ये पेपा लगो हाँ थेव्राइब। हाव्राइब। हृप हाफ कल राट जाने देट राच होगी सर आपकी ड्रेसिंग करने है आपकी ड्रेसिंग करने है जे बहुत ही अर्जन फोन करना है इसके लिए नीचे जाना होगा कितने प्रेसिंग बावनु कितने प्रेसिंग करने है कितने प्रेसिंग करने प्रेसिंग अब आपकी तो अशुक हो मुझे तो अब तक विश्वास नहीं हो रहा कि केशव इस दुनिया में नहीं दा न्यूस मिलते ही पहला प्लेन बगड़कर आरहा आप बेठी, मैं देखाए हलो हलो, क्या मैं आशर से बाद कर सकता हूं उनके हस्बन की देथ हो गई यह क्या, देथ हो गई इसलिए इस वक्त वो फोन पर नहीं आ सकती अगर वो तो देखे, आप प्लीज उनसे मेरा नाम दीजिए तो वो ज़रूर फोन पर आजाएंगी मेरा नाम अभिनाश है तुम कहां से बोल रहे हैं देखे, मैं समय महात्मा गादी हॉस्पिटल के वार्ड नमर 16 से बोल रहा हूं अगर आप कुन बोल रहे हैं और आशा केसी है मेरा नाम अशूक है तुम्हारे सवालों का जवाब देने में हॉस्पिटल आ रहा हूं और जब तक मैं वहां नहीं आ जाता हूं तुम किसी से कुछ मत कहना हूं अब फोन रखो रखो फोन हाँ यूस सही है जाजी दिलिजायो परसे जी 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 पार पार सहां दिल लगाने जाई अबिनाश यह साब आपसे मिलने आए हैं आप? अबिनाश मेरा नाम अशोक है फोन पर तुम्हारी मुझसे ही बात हुई थी कल राब तुम्हारे जाने के बाद जब मैं केशो के घर पहुंचा तो आशा केशो का खुन कर चुकी थी अबिनाश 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 अगवान ने आपको भी कुछ सए वक्त भीज़ दिया वर्रण नाजाने आशा तुम कुछ दिनों तक आशा से मिलने की कुशिश मत पहता अरे हां मैं तो पुछता ही भूल गया तुम्हें चोट के से लगी कल राज जब केशव ने मुझे घर से भार निकालकर दर्वाज़ा बत कर दिया तो मैं पुलिस को बलाने के लिए भाग रहा था कि अचानक पुलिस की जीव से टकराकर गिर गया और भूश हो गया थीक है मै चलता हूं जी मगर याद रहे रात की बाद किसी को पता नहीं लगनी चाहिए अच्छा अब कैसी है कभी यता आपकी जी आप तो कुछ ठीक है पहले है मैं आप से कुछ सवाल पूछना चाहता हूं जी आपका नाम इड्रेस 394 आदरशनगर नियू लिंक रोड अंधेरी वेस्ट पॉम्बे कल रात कहां से आ रहे थे हां जी कल रात मैं अपने एक दोस से मिलकर वापस अपने घर लौट रहा था कि अचानक कुछ गुंडों ने मुझ पर हमला करते हैं मैं उसे बचने के लिए भागा और हा देखो यहां सो डिश्चार्ज होते हैं पॉलिस्टेशन में आकर मुझसे जरूर मिलना जी अच्छा लगता है मैंने कहीं आपको देखा है मेरा नाम शोख है नाजी दिली चाहिए पूलना खेवर है मैं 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 विचलता हूँ आश्या मार बाबु जी कहा गया है मदरास तुम्हारे जाने के बाद इंस्पेक्टर कदम आया था मुझे लाश की शनाफ के लिए मदरास चाने को कह रहा था मैंने उसे यह कह कर दो कि मैं लाश नहीं देख पाऊंगी मार बाबु जी को भेज दिया मकर तुम कहां चले अब इनाश का फोन आया था वो हस्पीटल से बोल रहा था उसने बताया यहां से जाने के बाद वो पुलिस की जिप से टकरा कर बेहोश हो गया सुबा हॉस्पिटल में होश में आते ही उसने तुम्हारी खैरियत पुछने के लिए फोन किया था मैंने सोचा किस से पहले वो पुलीस को ये न बता दे कि कल रात को केशव यहीं पर था और तुम्हारी जान लेने पर तुला हुआ था मैंने फॉरन हॉस्पिरल पहुँचकर उसको रात की सारी कहानी बता दी अब खतरे की कोई बात नहीं है अबीनाज यहां क्यों नहीं आया देखो आश्या यह बात मैंने उसे भी समझाई थी और तुम्हें भी समझा रहा हूँ फिलाल तुम दोनों का मिलना ठीक नहीं है हां और देखो मेरा यहां जाददे रुकना तुम्हारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है इसलिए जितनी जल्दी हो सकेगा मैं यहां से चला जाओंगा तुम अपने भविशे के बारे में सोचना शुरू कर दो हालो हालो जाएगी और मैं भी ब्लिद को नहीं बताओंगा पेरे घुले मूँ को पंद रखने के खीमत स्यादा नहीं तो तुम ऐसे गब और कहा पहुचा नहीं ब्लिद को नहीं बताओंगा पेरे गुले मूँ को बंद रखने के खीमत ज्यादा नहीं पाच्ला काकिश वो फोन पर मैंने मैंने सब कुछ सुन लिया अब क्या करें मुस्विबस से बचने के लिए तुम्हें उसकी ये बात माननी पड़ेगी सोचा था कि शब्स चुटकारा पाते ही परिशानियों का दौर खतम हो जाएगा अगर ये परिशानिया भी कैसे है ताई की तरह मेरा पीछा कर रही है आखिर वह कौन हो सकता है जिसने हम दोनों को लाश दफन करते हुए दिखा है अधिर मेरी तो समझ में कुछ नहीं आरा लेकिन कोई तो है जिसने अमें लाश को दफन करते हुए दिखा है तो जो भी हो उससे पांच लाग रुपर देने में ही समझ दारी है अब समझ में आया कि मांगने वाला पांच लाग क्यों मांग रहा है 20 पच्चे सी तो मांग सकता था मुझे यकीन है कि 5 लाग मांगने वाला सिर भही हो सकता है कौन हो सकता है अभीनाश अभीनाश? हाँ, उससे 5 लाग की जरूरत से ने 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 वो ऐसा काम नहीं कर सकता जंगल में लाश तफन की गई है इसका पता हम दोनों के सिवाए अभी नाश को है तुमी ने तो उसको बताया था और अब वो इस बात का फाइदा उठा रहा है लेकिन फोन पर तो उसके आवाज नहीं लग रही थी टेलेफोन पर रुमाल रखकर आवाज बदली भी जा सकता है जब नियत ही बदल दें तो आवाज बदलने में सिवी देर लग तुम हॉस्पिटल फोन लगाओ अभी पता चल गएगा ठीक है हुआ है कि अदुरो मातमा गंदी ओस्पिटल जो अवाज नम्बर सुना से मिस अविनाश को बिलागे पाइज सी कि वो तो कि आज दो बजिदिशाज हो गया इसका मतलब बो ना हो यह काम उसीगा है उससे अपने बहन की शादी ते लिए पांसलाग रुपे की सख जरू है पुली करने के लिए मुझे ब्लैक में पर्मेर रहा है जब के हपी किश्व का हुण मैंने नहीं अभी नाशी है यह क्या कर रही हो तुम हाँ, यह थुम्हसंक्ष्व में मैंने लिए लिए प्लाशी ना tricky तो फिर तुम ने उसे जूट के बला थह प्यार केंदे कभी-कभी लाठी पकड़ने के बजाए, सांप को पकड़ लोते हैं कल रात जब वो पुलीस को बलाने गया करते हुँ! करते हम पकड़ने प्रिकने कवेश. हमले करते हैं! करते करते हैं! रापन वापन अल कर अजय को पापन। वहापन जब खूपना जए खूब्श। आञाँ खूब। झापन जोड़ा थे खूपन झापन प्रत प्रत खूबू एज ब एजी तुम तुम फिर वापस आ गए लगता है तुम्हारी भी मौत मेरे ही हाथ में लिखी अब तुम यहां से जिन्दा नहीं जाओगे मिनाश वापस आगे है यह भग्मान क्या होगा गए किशों कुछ करना बेठे अमने क्या करूँ कर inherently अमने क्याओ कैना य doctrし आ आराओ य हाई है यहले है यहाई टुम तुम ट्वित जए कर देका है तुम तुम चरतम्हां से क्या के तुम words . ठाफ। अपिनश, अपिनश अपिनश जग्पल पहां से चा कि अपinky नहं कि अपको सा JOSH आपीनाree... क्ले क्लि कि अपको आज के मुख्य समाचा है आज शाम बॉम्बे से मद्राश जाने वाली हवाई जहाद एक री थ्वेंदी शाम छे बचकर तीस मिरिट पर मद्राश के बीस समंदर में विश्पोथ होकर गेर गई। इसी भी यात्री के बचने की कोई संभावना नहीं। यात्रियों के नाम इस प्रकार हैं। श्री रामचनर गोस्वामी श्री मती सीता गोस्वामी श्री मुकेष ठाकूर श्री केशव नारं श्री रामेश्व प्रतार्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कर दो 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 अर्थर रोड जेल से एक फुखार कैदी जिसका नाम राकेश राय है जेल सोड़कर फरार हो गया है उसके पास इंस्पेक्टर का चुराया हुआ रिवालवर भी है किसी भी व्यक्ति को उस शक्त के बारे में कोई भी चांचारी मिले और इसके बाद तो मेरी कहानी में शामिल हो गए इसका मतलब यह हुआ कि अविनाश खुन करने के बाद पुलीस को बुलाने नहीं गया था बलके भाग रहा था और अचानक पुलीस की जीब से टकराकर बेहोश हो गया और मेरी जुबानी सारी कहानी सुनने के बाद उसने तुमें ब्लैक मिल करने का प्लैन बनाया और हस्पिडल से निकलते ही तुम्हें फोन किया हूँ फोन फोन उठाओ जरने के बाद लिए उठाओ फोन हलो पेटी मैं मदराज से बोल रहा हूँ अभी तक तो बोडी नहीं मिली है तलास जा रही है जैसे ही केशव की बॉटी मिलेगी मैं फोरण आ जाओंगा मैं होटल सवेरा के रूम नंबर सोला से बोल रहा हूँ कोई जरूरी बात हो तो यहां फोन कर लेना तुम सुन रही हो ना बेटी जी अपना ख्याल रखना बेटी रात बहुत हो चुकी मैं सोनी जा रहा हूँ अगर उसका फोन आए तो मुझे जगा देना हम एलिए भी एए प्जिए आए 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 ढीप सतुन आए आए रहा हूँ और मैं एपिए एजए आए ज कर पाला क। अवश हो ज चुकी मैं हुशन एगव जहांू हुशना बड़िए एव एवश बेवशना एजा आए आएएए खिरस जुशना आएए आए अए. आशा, उपर आवस बूदेगा लगता है, हमारी निग्रानी के लिए अबिनाशने किसी को रखा है मैंने इची जागर देखतो तो में इचे लूदे लूदे लूदेगा अबिन आवस लूदेगा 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 यूदेगा कौन था पता नहीं भाग गया शाज उसे पता लग गया कि हमने उसे देख लिया है हलो अज तो पार दो बची पांच लाग रुपाय बैक में डाल कर रूबी टावर लुगंड वाना कॉंप्लेक्स चौदर माले पर पहुंच कर लिफ नुमर एक में बैक छोड़ कर लिफ नुमर दूसे वापस चली जाना अश्या यह पांच लाग रुपे पैंक से निकालने पड़ेंगे अब इसाड़े गैरा बज्ये हैं तुम रुपे निकालकर रुबी टावस पहुंचो मैं तुम्हें दो बजी वही मिलूंगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 दो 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 कर और टुम्सार करेंगा है में देयूँ टोफने थालना लोगार險 पोफने के वो यहाँ और रहाँ जब हुआं खानौब यह जब दो जगा है जब हुआं जब हुआ जब हुआ कि अे आप benefici सेाओ कि अ के इंग loaf जाहласт, कि तोरों दित ते प्रमी से us अ को का चली का जय Receघरन, कि organizer कि जामे ले एके अ की चाली कारे यूट मतलुणीी सेप्दिक Mama कि準備 ला다 है कर दो देंग गर! बाने आप बाने छोरार है किया बात है बैग वापस लिया है निस्ट के उन्ट काम पर मेसेज मिला कि बैग वापस ले जाओ यहाँ पुलीस आ गई है मैं फिर फोन करूंगा ठीक किया तुमने मैंने वहाँ इंस्पेक्टर कदम को देखा था और और साथ में अविनाश को गी अविनाश को इसका मतलब म किसी ने खत्रे को दावत बत दो अब मेरी जिन्दकी में बाकी ही क्या बचा है मेरा जीना और ना जीना एक ही समान है लेकिन अविनाश को इसकी सदा मैं जहूर दो दूँए कि अज़िए कि कि अज़िए अज़िए मुझा नारंग, अभी इस ही वाक, पांच लाख रुपाह लेकर, नैशनल पार्ख में माहतमा गाने के समानी पर आजाओ, नुझ गई? अे झा फाने का मैं वाक, ब में में माहतमा तरुम में माहतमा घ Cr worn के लेकर, नुद ए में में मुझा हा हुआ है, उर्मा भेकर, नुझ ठर लेकर, रहा है ब करे शुझ धके समानी खर बार्ख में... कर दो कर दो कर दो बैग नीचे रख दो अब वापस जाओ कर दो कर दो दो कर दो बैग जाओ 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 दो झाल झाल ठेखो आशाप थैंक यू वेरी मच्छ अब मेरी बेहन की शादी हो जाए मुझे जकीन है मेरी मदद करके तुम्हें भी बहुत खुशी हुई होगी और पिर क्यू ना हो आखिर तुम भी तुम उसे प्यार करती हो ऐसा करके तुमने अपने प्यार को नफरत की उस सरहत पर लाकर खड़ा कर दिया है जहां से इंतिकाम का सफर शुरू होता है मैं तो डूबने से बचने के लिए तुम से सहरा मांग रही थी तुमने तो खंजर बनकर तुम्हें दुलन बनोबा अपनी दुलन अब वो दिन कभी नहीं आएगा मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूँग तुम मुझे नहीं मार सकती आशा तुम मुझे नहीं मार सकती हो तुम मुझे नहीं मार सकती मैंने आज तक देरंग पानी से रंगीन तस्किरे बनाने की बिवकूपी की है मगर अब नहीं करूँ अरे तुम तो केशब से भी गिरे हुए हो वो जो कुछ करता था खुले आम करता था तुमने तुम नेरी स्पीट परवार किया है में तुमें जिन्दाने ही चोरूंगी आजिए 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 क्या हुआ आजिए इस अर्ष्व अशिए क्यों बेुद्सें भार र 55 में अक्रह्ष्व तुमने जरूरर अक्ती सोच को सपने में सच होते हों अजिए अजिंए व सपने में अनच्य को सबिने मैने ि दर्ची में हकीकत में मेरा देखावा सपना आधात मुगा हो चुका है आज अभी नाज मुझे ब्लैक मिल कर रहा है कल वो मेरी जान भी ले सकता है जो तुम्हारी जान बचाने के लिए केशो की जान ले सकता है वो तुम्हारी जान का दुश्मन नहीं हो सकता मुझे तो अभी यकिन आ र आज रात को दस बजे, वटके पुराने किले पर पैसे लेकर आजाना, याद रखना, अकेली आना, ठीक, दस बजे अब वक्ता दिया है मेहनत कपाल मिलने का कहां गया? क्या डूर रही हो? तुम्हारा रिवालवर, मेरे पास है, मुझे दे दो, रिवालवर रखना और रिवालवर चलाना, दो अलग लग बाती है, अब देर हो रही है, चलो यहां चरूर? उसने तुम्हें अकेले बुलाया है, इसलिए तुम जाओ, मगर डरना मत, मैं आस पास ही रहूँगा, ओके? यहां चरूर पास हाँ कर दो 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 बढ़ाए इत तरह कुझा तरह के पाइच करना सब्सक्राइब करना नहीं है कर, अब वापस जा, मुड़कर देखने की कोशिश मत करना कर देखने की करने की डंच sinful है कर दो है, और भा है तुम उस परिंदे की तरह बेवकुपी कर रहे हो जो तूपान से बशने के लिए अपना मू रेत में छुपा लेता है इंस्पेक्टर करवे फर्म प्राइम रांच एंड्स अप इंस्पेक्टर कदम लालज का धुआ तुमारी अकल पर इतनी बुरी तरह से चागया कि तुम अपने फर्म के साथ गदारी कर बैठी है उस वर्दी का पान किया है तुमने जिस पर जनता का विश्वास और कानून की बुनियात खड़ी है अगर मेरा बस चलता तो मैं तुम्हारे माथ पर कभी ना मिटने वाली सियाई से खड़दार लिख दे तुम्हारे जैसा कोई भी पुलिस वाला बेमाने नहीं करता है अरस्वेम हम मराठा जो इमान को भगवान समझते हैं तुम के नाम पर गाली है गाली तुम ब्लैक मिल क्यों हो रही थी इसका पता दो मुझे चल जाएगा पिलाल एक मुझरिम को पना देने के जुर में मैं तुम्हें गिरफ्तार करता हूँ प्राकेश मैं जानता हूँ तुम्हें कहीं चुपे हो भागने की कोशिश नहीं करना पुलिस के तुम्हें चार दुर अपने घेर रखता है याद रखो पुलिस वालों को भागे हुए कैजिसे कोई हमदर्दी नहीं होती चुप चाप अपने आपको गारूं के हवारे कर दो अगर एक बार तुम्हारे जिस्क से रूम निकल गई तो पच्टाने के रिए फिर वापत नहीं आएगी है तिंगा गिरूमा एक दो कि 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 तुमने मुझ्रमों के जबान खुलवाने के लिए कई बार थर्ड डिगरे का इस्तमाल किया है अब मैं तुम पर थर्ड डिगरे का इस्तमाल करूँ या तुम शराफत से बताते हो कि मिस्स नारंग को तुम ब्लैक मिल्क क्यों कर रहे हैं यह उस रात की बात है सर इस रात में मिस्स नारंग को मिस्टर नारंग की मौट की खबर दे कर पाहर में यह उस्तमाल के बात है यह उसे अच्छक पाहर रहे हैं यह उस्तमाल कि बात है यह उस्तमाल के बात है मुझे पता चला कि वह लाश मिस्सर नारंग की है कब मैंने अपना फर्दा करने के बजाए मिस्स नारंग को ब्लैक मेल करना शुरू करता मैं अपने कीपर बेहर शर्मिन ना हूँ सर्व लामत है तुम पर पुलिस की वर्दी पर एक बद्नो मात दाख हो इस्पेक्टर जिए जंगल से लाश निकालने का बंदोबस्त करो इस्पेक्टर लाश पोस्त माडम के लिए बेज़ दो वराम ले चुरू सर्व मैं जानता हूँ तुम मुझसे क्या पुछना चाहते है यही न कि इस पेचे तक इसमें मैं कैसे चामिल होगा जिस रात मदराज जाने वाला फ्लाइट क्रैश हुआ था वो इस रात एक औरत पुलिस टेशन आएगी उसने मुझे बताया कि उस फ्लाइट में मिस्टर नारंग के टिकेट पर उसके पती गए है फ्लाइट क्रैश में मिस्टर नारंग के नहीं उसके पती की मौत भी वो चाहती थी कि उसके पती की लाश मिले में कोई कानून में रुकावट पैदा ना हो मैंने उसकी मदद करनी चाहिए दूसरे दिन सुबह मैं मिस्टर नारंग के खड़ गया ये देखर हैरान हो गया कि वहां तो मिस्टर नारंग की फ्राइट क्रैश में मौत होने की वज़ों से शोक मनाया जा रहा है मैं सोच में पढ़ गया कि मिस्टर नारंग तो मदरास गया नहीं तो फिर गया कहां ये देखर तो मैं और भी हैरान रह गया कि राकेश जो कि एक जेल से भागा हुआ कैदी है वो भी वहां मौझूद है मुझे कैसे इंट्रस्टिक लगा है उस दिन के बाद मैंने नारंग के घर के निगरानी शुरू कर दो लेकिन एक दिन राकिश ने मुझे देख दिया उसके बाद मैंने फोन टैप करना शुरू जिससे मुझे पता चला कि कोई मिसस नारंग को ब्लैक मेल कर रहा है सर ब्लैक मेलर का तो पता चल गया बंगा नारंग का खतल कि ने किया चलो नारंग के ख़र चलते यह सर तुम दोना उपर जाओ तुम लोग उदर देखो मुझे तो यकिन ही नहीं याता कि हमारी बेटिया ऐसा काम कर सकती है हमने भी तो अपनी बेटी को उस दिन यहीं जिन्दा दफन कर दिया था जिस दिन वो हमसे कह रही थी मुझे यहां से ले चलिए यहां मेरा दम घुट रहा है हाँ इस जैसे कि केशय उसे छोड़ न दे हमने उसके एक न सुनी तुम ठीक कहती है जब तक माबाब बेटियों को बोच समझ कर कंधे से चटकते रहेंगे तब तक इसी तरह के जान लेवा हास्ते होते रहेंगे जब तक इसी तरह के जान लेवा है जो चुप रहेगे जबाने खंजर लहू पुकारेगा आस्ती का सर पोस्ट मॉटम की रिपोर्ट आ गई है सब लोगों को बाहर ले आख यह सर सर पोस्ट मॉटम की रिपोर्ट पढ़ते ही मुझे पता चला है यह कातिल कौन है कातिल मैं हूँ तो मैं तुम कोन होым है cupcake br क्योंकि वो एक शक्की और बेरहम इंसान था अगर मैं उसे नहीं मारती तो वो मुझे मार डालता है आप इसकी बातों का जगी मत कीजिए ये लो गुथी सुलचते सुलचते फिर एक बार उलच गए लाशिक और खुन का दावा करने वाले ये दो सर्थ मुझे लगता है ये खुन अबिनाश ने किया है क्यों क्यों कि मैंने इसे हॉस्पिटल में कहा था कि डिश्टाज होते ही पुलिस्टेशन आके मिलना बगर ये नहीं आया हाँ तो मिस्टर अबिनाश आप मुझे ये बताईए कि खुन आपने किस अध्यार से क्या रहा है चाकू से दार्स राइट नारंगा खुन चाकू से हुआ मगर तुमने चाकू कहा मारा था इसका मतलब ये खुन तुमने भी नहीं किया है और मैं आज तक तुम्हें बचाने के लिए इल्जाम अपने सर ले रही तो पर कातिल कौन हो सकता है खातिल वही है जिसने खुन भी किया और चुप रहकर पुरा तमाशा भी देगा नहीं सर्थ मैं खुनी नहीं मैंने कब कहा कि तुमने खुनी खुनी वही है जिसके उंगलियों के निशान इस चाकू पर इस चाकू पर मस्टर राकेश के उंगलियों के निशान में सुलाके ये खून तुमने किया है हाँ इंस्पेक्टर ये खून मैंने किया नारंग ने जिन्देगी में जितनी दौलत कमाई उससे कई ज्यादा लोगों की नफरत कमाई हर खुबसरत औरत का शिकार करना उस वेशी दरिंदे की आदत बन गए थी जिस पर उसका दिल आ जाए मेरी बीवी मॉनिका मशूर मॉडल थी वो नारंग के हां मॉडलिंग करती झाल झाल मौनिका आज तुम बहुत खुबसुरत लग रही है आज मैं तुम्हारी ऐसी तस्वीर उतारना चाहता हूँ जो हजारों साल पहले उस वक्त ली गई थी जब लोगोंने कपड़े पहना नहीं सिखा कैमरा मेरा दिल होगा और तुम धड़कन बनकर मेरी सांस उसे प्रज़ा है मिस्टर नारेंग, हाँ डैर यू आपकी हिम्मत के से मुझसे इस तरह बात करने की आप अच्छे तरह जानते कि मैं एक शादर शुदा और एक शरिफ लड़की मुए तो वाट, ये तो और भी अच्छी बात है जिस तरह पानी पर लिखा फॉरण मिट जाता है उसी तरह अगर कभी कभार मैं तुमसे होकर गुजर जाऊंगा तो किसी को पता भी नहीं चलेगा और तुमारा बैंक बैलन्स भी पढ़ता रहे मैं मॉडलिंग बैंक बैलन्स के लिए नहीं करती मेरे पती की इतनी इंकम है कि अगर मैं मॉर्लिंग ना भी करूँ तो कोई स्वास नहीं पड़ता ऐसा तुम उसकी इज़त रखने के लिए कह रही हो अगर उसकी इंकम अच्छी होती तो शादी के इतने दिनों बाद भी उसने तुम्हारी गोद क्यों नहीं भरी सिर्फ इसलिए कि कहीं मा बनकर तुम्हारा ये उसन धल न जाए और उसकी चलती फिरती दुकान को ताला न लग जाए अरे तुम क्या जालो मेरे राकेश की सोच और सूरत दोनों देवताओं जैसी है कभी तो ये जानने के बाद भी कि में मा नहीं बन सकती उन्होंने कभी दूसरी शादी के बारे में सोचा तक नहीं जबकि तू तू जितना बचूरत है करी सोट उससे भी कहीं ज्यादा बचूरत है मेरी सूरत पर दौलत का नगाब चड़ा है और दौलत से खूबसुरत तो भगवान का चेरा भी नहीं होता शूच क्या चीज था हूँ हूँ कि अजालीत है. कि अजफंवे कि अजब थे जास्टी… जासमी लिए अजबीग, इनली! अुप अजबी अजबी! कि अ कि यद्रूस जो... कि कि ये करिओा। कि अभी तक मेरे चेश्टत रहें कि इनने में तेरे आच्छे से साथ अभी अभी तो पश्रत हूं इस सारी तुनिया तो क्या तेरा पती भी जंदगी भर तुझसे नफ्रत करेगा कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है तुम तिर वापस आ गए लगता है तुम्हारी मौत मेरे यह हाथ पुली अब तुम यहां से जिन्दा नहीं जाओगे हुई है हुई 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 इसा कि अ कि आ दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लग रष लप्ट कर दो किल हुझ वसे दिनना में चुर्णा! अविनाश्ट! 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 नारंग का खुन करने के बाद मुझे पता चला कि उस एक साल में नारंग ने शादी कर ली है अगर इस बात का पता मुझे पहले चल गया होता तो मैं नारंग का खुन कभी नहीं करता क्योंकि गुनेगा नारंग था और सजा मैंने नारंग के साथ साथ उसकी बेगुना पत्नी को भी दे दी आशा को नारंग की लाश चुपाते देखकर मुझे कुछ शक्सा हुआ मैंने ही कुछ दिनों के लिए आशा और अविनाश्ट को एक दूसरे से मिलने के लिए मना किया क्योंकि अगर ये दोनों मिल जाते तो जाहर हो जाता कि इन दोनों में से नारंग का खुन किसी ने नहीं किया है और इनका शक सिर्फ मुझ पर जाता है मैं बाहर जाता तो पुलीस मुझे पकड़ लेती है मुझे कुछ दिनों के लिए इस घर में चुपकर रहने के सिवा और कोई रास्ता नहीं था सब कुछ आसाने से निपट गया था अगर यह आदम हमें ब्लैक मिल नहीं करता आपकी पुलीस मुझे कभी पगड़ नहीं पुलीस इतनी बेवकूफ नहीं है और इंफ्रमेशन चाकू नकली है और इस चाकू पर तुमारी उंगलेओं के निशान नहीं है मुझे पहले से ही तुम पर शक था क्योंकि मैंने तुमारे पाइल पड़ी और मुझे इस बात का पता चल चुका था कि मिस्वे नारंग की गवाई की वजह से तुम्हें सजा मिली और इसलिए मैंने ये तुका फेंगा जो तीर बनकर सीधान निशाने पर लगा और तुमन झाल झाल